दुनिया का सबसे highest ATM machine किस country में है और जपान की ये company non-smokers के साथ क्या करती है और ये एक ऐसा hotel है जिसमें सिर्फ grand mother ही apply कर सकती है और जब भी कभी recessions आती है तो वो हमारे health के लिए कैसे benefit होती है इस वीडियो में बहुत ये amazing fact जाने वाले है तो चैनल को subscribe करते ना बढ़ते ATM machine पाकिस्तान में available है number two Japan की ये जो company है वो non-smokers को हर साल एक award देती है जब भी उस company में जो smoke break नहीं लेता है उसे extra six days की जो paid leave है वो हर साल उसे देता है number three Singapore की ये government policy है जिसमें जब भी आप 21 साल के हो जाओगे तो आप automatically organ donor के लिए registered हो जाओगे without any permission number three New York में एक hotel है जिसमें जितने भी chefs है वो grandma है क्योंकि जब भी grandmother खाना बनाती है तो वो traditional cuisine बनाती है जिनकी मदद से उनका hotel बहुत ही चलता है number five आपको तो पता ही कि recession हमारे लिए बहुत ही खराब होता है जो बहुत सारे jobs चले जाते है और बहुत ही middle class वाले को problem होती है लेकिन जो recession होती है वो हमार जो health है वो दिन बर दिन अच्छी होती जाती है